Hello friends, welcome to UK तैयारी। आज के इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि उत्तराखंड पे बेस्ड हैं। ठीक है, ये ऐसे क्वेश्चन हैं जो कई बार exam में रिपीट होते रहते हैं। आप अगर किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रही हैं, uksssc, ukpsc, समूह वगैरह, तो आपके लिए ये exam में बहुत ही हेल्प करने वाले हैं क्वेश्चन। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आप साथ में नोट भी करते रहिएगा। तो और साथ में जो आपको ऑप्शन वीडियो में दिखाई देता है, आप वीडियो को पॉज करके उसके आंसर को कमेंट जरूर कीजिएगा। ठीक है, उससे आपकी प्रिपरेशन का भी थोड़ा बहुत आपको जो है वो हेल्प हो जाएगी, अंदाज़ा हो जाएगा आपको कि जो प्रिपरेशन है वो कैसी चल रही है। ठीक है, तो साथ साथ में आप उसको कमेंट जरूर कीजिएगा। और एक रिक्वेस्ट है वीडियो शुरू करने से पहले कि वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ठीक है, और वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है, पहला नहीं, ये 26 नंबर का क्वेश्चन है। इससे पहले हमने फर्स्ट टू 25 जो क्वेश्चन है ऑलरेडी इससे पहली वाली वीडियो में डिस्कस किए हुए हैं। आज वहीं से आगे 26 क्वेश्चन नंबर से आगे हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो देखिए 26 क्वेश्चन नंबर जो है वो ये है कि जो कार्तिकेयपुर राजवंश है उसकी राजभाषा क्या थी। पूछा गया है कि कार्तिकेयपुर राजवंश की राजभाषा क्या थी। ऑप्शन देख लीजिए, पाली, गढ़वाली, कुमाऊनी या संस्कृत। ठीक है, तो आपको साथ में वीडियो को पॉज करके आंसर भी देते रहना है। ठीक है, तो अगर आपको आता है तो, तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, संस्कृत। कार्तिकेयपुर राजवंश की जो राजभाषा थी वो थी संस्कृत। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कार्तिकेयपुर शासकों के समय उत्तराखंड में निम्न में से किस प्रसिद्ध संत सन्यासी का आगमन हुआ था। ठीक है, ये देखिए ऑप्शन है इसमें, ऑप्शन देखिए इसमें शंकराचार्य जी, राम रामानंदाचार्य जी, वल्लभाचार्य जी या रामानुजाचार्य जी। ठीक है, तो इसमें कौन सा राइट आंसर होगा। ये देखिए कार्तिकेयपुर शासकों के समय उत्तराखंड में, जब कार्तिकेयपुर का शासन था उत्तराखंड में, तो कौन से प्रसिद्ध संत या सन्यासी उत्तराखंड में आए थे उस समय। ठीक है, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, शंकराचार्य जी। ठीक है, शंकराचार्य जी आए थे जब कार्तिकेयपुर का शासक था यहाँ पे, मतलब शासन था यहाँ उत्तराखंड में। ठीक है, अब आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। गांव में ग्राम प्रधान मुखिया नियुक्ति की प्रणाली शुरू हुई। ठीक है, तो गांव में ग्राम प्रधान या मुखिया जिसे हम कहते हैं, तो वो कब से वो स्टार्ट हुआ था, वो मतलब प्रधान बनना गांव में कब से शुरू हुआ था, किसके शासनकाल से। ऑप्शन है कत्यूरी द्वारा, चंद्रों द्वारा, पंवारों द्वारा या निम्बरों द्वारा। ठीक है, ये अलग अलग जो शासक रहे हैं, ठीक है, जिन जिनका शासन रहा है उनके द्वारा पूछा गया कि उन उनमें से किसके द्वारा, किसके शासन के द्वारा ये प्रधान या मुखिया की जो नियुक्ति स्टार्ट हुई थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 28 है, आप आंसर भी बीच बीच में करते रहिएगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, चंद्रों द्वारा, ठीक है, चंद्रों के द्वारा जो प्रधान या मुखिया जो नियुक्त किया जाता है गांव में, तो उसकी स्टार्टिंग वहाँ से हुई थी। अब नेक्स्ट है, उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक जो शक्ति कुणिंद समकालीन थी, ठीक है, तो जो कुणिंद शासक थे वो किसके समकालीन उनको कहा जाता है, ठीक है, मतलब उनके टाइम पर और कौन सा शासन था जो यहाँ पर शासन, शासन मतलब शासन कर रहा था, ठीक है, उत्तराखंड में। ऑप्शन देखिए, गुप्तों के, शकों के, कुषाणों के, मौर्यों के, ठीक है, किसके शासनकाल के द्वारा मतलब उस टाइम पे माना जाता है। तो ऑप्शन देखिए, गुप्तों के, शकों के, कुषाणों के, मौर्यों के, तो ऑप्शन भी आप कमेंट कीजिएगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, मौर्यों के, ठीक है। मौर्यों के शासनकाल के समय जो है वो कुणिंद भी शासन करते थे। इससे पहले मतलब जो कुणिंद थे, कुणिंद जो वंश था वो मौर्यों के अधीन माना जाता है कि वो मौर्यों के अधीन था। अब नेक्स्ट है, सकलाना विद्रोह घटित हुआ था। देखिए सकलाना जो विद्रोह है वो कहाँ घटित हुआ था पूछा है, तो ऑप्शन है टिहरी, जोशीमठ, जौनसार या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका क्या राइट आंसर होगा? जो सकलाना विद्रोह है वो ऑप्शन ए, टिहरी में वो घटित हुआ था, ठीक है, जो सकलाना विद्रोह है। अब नेक्स्ट है, प्राचीन शैल चित्रों वाली गुफा लाखों गुफा स्थित है, कहाँ पर है ये लाखों गुफा? लाखों गुफा आपको पता होगा कि लाखों गुफा जो है वो 1968 में खोजी गई गई थी, ठीक है, 1968 में पूछा कि कहाँ पर है, ठीक है, तो चमोली जिले में है, नैनीताल में है, हरिद्वार में या अल्मोड़ा जिले में है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में पूछा है, ठीक है, तो ये है अल्मोड़ा में, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, अल्मोड़ा में है ये। 1968 में, एट में इसको सबसे पहले जो है वो खोजा गया था, ठीक है। ये इसके अंदर क्या है, मानव के और पशुओं की जो चित्र होते हैं वो पाए गए हैं, जिनमें कि किसी किसी में जो है रंग भी भरे हुए हैं, ठीक है, तो रंग वाले भी मिले हैं और बिना कलर वाले भी मिले हैं, इस तरह से प्राचीन शैल चित्रों में, ठीक है, शैल चित्र हैं वो, यानी कि पत्थर पर बनाए गए चित्र हैं, ठीक है, शैल मतलब होता है पत्थर। अब नेक्स्ट है, किस मुगल शहजादा ने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया, ठीक है, तो कौन सा मुगल शहजादा जिस जिसने कि श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया था, तो ऑप्शन देखिए, मुराद, औरंगजेब, दारा शिकोह या सुलेमान शिकोह, ठीक है, सुलेमान शिकोह। तो इसका क्या राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, सुलेमान शिकोह ने मुगल शहजादा था जो, उसने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया था। आगे है नेक्स्ट, कालू मेहरा का संबंध, ठीक है, कालू मेहरा का संबंध किससे था, ठीक है, यानी कि वह क्या काम किया था उन्होंने, ठीक है, तो चिपको आंदोलन से, क्रांतिवीर संगठन से, राज्यसभा से या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो कालू मेहरा थे वो एक क्रांतिवीर संगठन से ताल्लुक़ रखते थे या संबंध रखते थे, ठीक है। कालू मेहरा जो थे वो एक क्रांतिकारी थे, ठीक है, तो क्रांतिवीर संगठन से ही वो संबंध रखते थे। फिर नेक्स्ट है, प्रद्युमन शाह किस युद्ध में गोरखों के विरुद्ध लड़ गोरखों के विरुद्ध लड़ते हुए शहीद हुए थे? जो प्रद्युमन शाह राजा थे उत्तराखंड के, तो वो गोरखों के द्वारा लड़ते हुए शहीद तो हुए, लेकिन कहाँ पर हुए थे, ठीक है, कौन सी जगह पर? ऑप्शन है श्रीनगर, खुड़बुड़ा, अल्मोड़ा या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो जो प्रद्युमन शाह थे वो शहीद हुए थे खुड़बुड़ा, खुड़बुड़ा का जो युद्ध हुआ था देहरादून में है, ठीक है। खुड़बुड़ा युद्ध के दौरान वो शहीद हुए थे। कब हुए थे? ये हुए थे चौदह मई अठारह सौ चार को, चौदह मई अठारह सौ चार को जो युद्ध हुआ था खुड़बुड़ा का देहरादून में, ठीक है। तो प्रद्युमन शाह ने युद्ध किया था गोरखों के साथ, तो उनके साथ लड़ते हुए वो वीरगति को प्राप्त हो गए थे। अब नेक्स्ट है, उत्तराखंड के पंवार वंश का अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन देखिए इसमें मानवेंद्र शाह, नरेंद्र शाह, भवानी शाह या कीर्ति शाह, ठीक है। इसका क्या राइट आंसर होगा? इसका राइट आंसर आप कमेंट भी जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो जो अंतिम शासक था वो था ऑप्शन ए मानवेंद्र शाह, ठीक है। फिर आगे है, उत्तराखंड में बहुप्रचलित शब्द गोरख्याणी प्रतीक है। गोरख्याणी जो शब्द है बहुत प्रचलित शब्द है उत्तराखंड में, तो ये इस शब्द का अर्थ क्या है, मतलब क्या किस चीज़ का प्रतीक है, ठीक है। ऑप्शन है पवित्रता का, आध्यात्मिकता का, प्रेम का या क्रूरता का, ठीक है। तो गोरख्याणी जो शब्द है वो क्रूरता का प्रतीक है, ठीक है। क्रूरता दिखाई देती है जिनमें, उनको गोरख्याणी शब्द से जाना जाता है या उनको कहा जाता है। फिर नेक्स्ट है, प्रजामंडल की स्थापना का उद्देश्य क्या था? ऑप्शन है ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता प्राप्त करना, गोरखा शासन से स्वतंत्रता प्राप्त करना, जनता को समाज सुधार हेतु संगठित करना, जनता को टिहरी राज्य के कुशासन से मुक्त करना, ठीक है। तो क्या उद्देश्य था प्रजामंडल की जब स्थापना की गई थी, किस उद्देश्य को लेकर के? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा कि जनता को टिहरी राज्य के जो कुशासन था उससे मुक्त करना, ठीक है। नेक्स्ट आप देखिए, पांडुकेश्वर ताम्रपत्र किस भाषा में लिखे गए हैं? ऑप्शन है पाली, प्राकृत, संस्कृत या अम सॉरी अरमाइक, ठीक है। तो जो पांडुकेश्वर ताम्रपत्र हैं वो किस भाषा में लिखे गए हैं, ठीक है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन राइट होगा? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा पाली भाषा में, ठीक है, पाली भाषा में लिखे गए, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।
अब नेक्स्ट है, स्कंद पुराण में गढ़वाल क्षेत्र का वर्णन किस खंड के अंतर्गत आता है? ठीक है, गढ़वाल क्षेत्र का वर्णन स्कंद पुराण में, ठीक है, जो पुस्तक है स्कंद पुराण, तो गढ़वाल क्षेत्र का वर्णन यानी कि गढ़वाल क्षेत्र को क्या कहा गया है, कभी इस क्वेश्चन को इस तरह से घुमा के भी दिया जाता है। तो क्या कहा जाता है, केदारखंड, मानस खंड, हिमालय खंड या जा, जालंधर खंड, क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है केदारखंड। ठीक है, ऑप्शन इसका राइट होगा वो होगा ऑप्शन ए, केदारखंड के नाम से जाना जाता है गढ़वाल क्षेत्र को, और जो कुमाऊं वाला क्षेत्र है उसको मानसखंड के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो राइट आंसर इसका गढ़वाल क्षेत्र के लिए पूछा है तो केदारखंड। अब आगे नेक्स्ट है, अल्मोड़ा मुद्राएं किस साम्राज्य से संबंधित हैं? ऑप्शन शाह, अशोक, मौर्य या कुणिंद। तो जो अल्मोड़ा मुद्राएं हैं वह कौन से साम्राज्य से संबंध रखते हैं? ठीक है, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा कुणिंद। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। फिर आगे है नेक्स्ट, देखिए, कालसी का शिलालेख संबंधित है अकबर से, स्वामी विवेकानंद से, दयानंद सरस्वती से या सम्राट अशोक से। तो इसका तो आंसर कई लोगों को पता होगा, कई बार ये रिपीट हो चुका है, बहुत बार पूछा जा चुका है। ठीक है, तो कालसी का जो शिलालेख संबंध रखता है वो रखता है सम्राट अशोक से। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। फिर आगे है, अल्मोड़ा के खगमरा किले का निर्माण किस राजा ने करवाया था? ठीक है, ऑप्शन राजा भीमचंद्र, राजा सोमचंद्र, राजा कल्याणचंद्र या बाज बहादुर चंद। ठीक है, अल्मोड़ा का खगमरा, क्या पूछा है कि अल्मोड़ा का जो खगमरा किला है उसका निर्माण किसने किया था? राजा भीमचंद्र ने किया था। नेक्स्ट है, वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना किस स्थान पर हुई? ठीक है, ऑप्शन है टिहरी, चंबा, ऋषिकेश या देहरादून। तो ये हुआ था टिहरी में। ठीक है, जो 1939 में टिहरी राज्य मंडल की स्थापना टिहरी ही जो स्थान है वहाँ पर हुई थी। फिर नेक्स्ट है, वर्ष 1935 में किस पत्र का प्रकाशन अल्मोड़ा से किया गया? ठीक है, 1935 में ईयर भी दिया है। ठीक है, ये दो दो आंसर एक साथ बन रहे हैं। तो अल्मोड़ा से ही पूछा है। ठीक है, अल्मोड़ा में ये प्रकाशन किया गया था 1935 में, तो कौन सा वो पत्र था, समाचार पत्र? तो ऑप्शन है शक्ति स्वाधीन प्रजा, शक्ति स्वाधीन प्रजा, समता या अल्मोड़ा अखबार। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा अल्मोड़ा अखबार। ठीक है, स्थान भी अल्मोड़ा है और वहाँ का जो अखबार निकला वो भी अल्मोड़ा अखबार 1935 में जो निकला। ठीक है, अब नेक्स्ट है, कुमाऊं में चंद शासन का जन्मदाता था।
ऑप्शन है राजा ज्ञानचंद, राजा कल्याणचंद, राजा थोहरचंद या राजा सोमचंद। कुमाऊं में चंद शासन का जन्मदाता, ठीक है, जिसने कि सिर्फ कुमाऊं मंडल में आ, मतलब चंद शासन को स्थापना की थी, वहाँ से शुरुआत की थी। तो इसका राइट आंसर होगा राजा सोमचंद ने की थी, ठीक है। अब नेक्स्ट है, दिल्ली के मुगल राजकुमार सुलेमान सिको को किस गढ़वाली राजा ने शरण दी थी? इससे पहले हमने एक क्वेश्चन पढ़ा था जिसमें श्रीनगर में जो सुलेमान सिको है उसने शरण ली थी, लेकिन वह किस राजा ने शरण दी थी, ये क्वेश्चन भी अब बन रहा है। तो देखिए ऑप्शन है सुदर्शन शाह, पृथ्वीपाल शाह, प्रद्युमन शाह या कीर्ति शाह, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, पृथ्वीपाल शाह ने राजकुमार सुलेमान सिको को शरण दी थी अपने यहाँ श्रीनगर गढ़वाल में, ठीक है। अब नेक्स्ट है, केदार मंडल पर ललितादित्य के आक्रमण की जानकारी प्राप्त होती है, ठीक है। ऑप्शन है राजतरंगिणी से, हर्षचरित्र से, रामासार से या इनमें से कोई नहीं। तो जो क्वेश्चन है वो है कि केदार मंडल पर ललितादित्य के आक्रमण की जानकारी किससे, ये पुस्तकों के नाम है सारे के सारे, ठीक है। तो कौन सी पुस्तक में बताया गया है कि जहाँ से ये नॉलेज पता पता चलती है कि जो केदार मंडल में ललितादित्य का आक्रमण हुआ था, ठीक है। तो ये कौन सी पुस्तक होगी? ये है राजतरंगिणी से, ठीक है, राजतरंगिणी में पता चला है। अब नेक्स्ट है, उत्तराखंड में किस शासन को स्वर्ण युग के रूप में जाना जाता है? किस शासन को, ठीक है, किसका जब शासन हुआ था कि उस समय उत्तराखंड को स्वर्ण युग कहा गया था। उत्तराखंड में जब शासन हुआ था उस उन शासकों का, तो उस, उस समय स्वर्ण युग कहा गया था। तो ये देखिए ऑप्शन, कत्यूरी साम्राज्य, मगध साम्राज्य, कुणिंद साम्राज्य या गोरखा साम्राज्य, ठीक है। कौन सा राइट होगा? ऑप्शन ए, कत्यूरी साम्राज्य के समय स्वर्ण युग माना जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट है, शाह पदवी प्रयोग करने वाला गढ़वाल का प्रथम राजा कौन था जिसने कि शाह की पदवी का मतलब उसने प्रयोग किया था, ठीक है, शाह पदवी का। तो ऑप्शन है बलभद्र शाह, प्रद्युमन शाह, मानवेंद्र शाह या इनमें से कोई नहीं। तो इसका क्या राइट आंसर है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, बलभद्र शाह ने शाह पदवी का प्रयोग किया था, ठीक है, वो प्रथम राजा था शाह पदवी को यूज़ करने वाला। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखिए, किस विद्रोह को कुमाऊं का बारदोली कहा जाता है? ठीक है, कुमाऊं का बारदोली पूछा है। ऑप्शन है इसमें सकलाना, तिलाड़ी, सल्ट या अस्कोट, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है इसका आंसर आपने कमेंट करना है, ठीक है, कमेंट करके भेजना है कि इसका क्या राइट आंसर होगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।